हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल, AJ Medisins में, मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए टॉपिक के साथ फिर से आ जरूँ दोस्तो आज मैं आप लोगों को बताओँगा सुक्रा फिल सीरप के बारे में सुक्रा फिल सीरप के मैं आपको use, dose, benefit, side effect, सब कुछ बताओँगा आप बने रही है इस चैनल पर अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो like चैनल को जरूर कर लो subscribe क्यूंकि दोस्तो मै हमेशा medicine से related वीडियो इस channel पर upload करता हूं तो bell icon को press करके notification bell call जरूर करतें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो upload करू medicine से related या फिर health से related तो वो आप तक notification के द्वारा जल्द पहुंच जाए तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं सुक्राफिश सिरप डॉक्टर द्वारा सबसे ज़्यादा लिखे जाने वाले दवाओं में से एक है यह एक अलोपैथिक दवा है जिसका इस्तिमाल मुख्य रूप से पेट से जुड़ी समस्या को ठीक करने के लिए यानि कि अगर किसी के पेट में अलसर है तो से ठीक करने के लिए से यूज किया आता है इसके अलावा भी यह और भी कई पेट से जुड़ी प्रॉब्लम्स को ठीक करता है जो मैं आगे आपको इस वीडियो में बताऊंगा और यह भी बताऊंगा इसे लेने का सही तरीका साथ साथ हम यह भी जानेंगे किने इसका उप्योग नहीं करना चाहिए यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी तो आप लोग बन कंपनी इसे बनाती है फॉर्टिस इंडिया लेवर्ट्रीज और कॉम्पूजिशन इसके अंदर होता है इसमें होता है सुक्राल फेट 500 इमजी चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि इन्हें किसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए दोस्तों जिन लोगों ने सराब का सेवन कर रखा हूं वो लोगी सिरफ का इस्तवाल ना करें बिलकल भी अगर वो करना चाहते थो एक बार से सला ले उसके बाद इस्तेमाल करें या फिर अगर डोक्टरों ने देते तो बे जिजएक आप इस्तेमाल कर सकते हैं चोटे बच्चों को यानि कि एक से तीन साल के बच्चों को ये दवा बस ना दे इस बात का भी आपको ध्यान रखना है चलिए अब मैं आपको बताता हूं इससे क्या-क्या फाइदे होते हैं यानि कि ये किन-किन प्रॉब्लम्स म में बहुत ही जवर्जस्त काम करता है दोस्तों ये सिरफ अगर किसी के पेट में अलसर है उसे तो ठीक करता ही है साथ-साथ ये किसी के पेट में बहुत ज़्यादा एसीडिटी बनती हो खटी धकार बहुत ज़्यादा आती हो उसे भी ठीक करता है या फिर किसी के पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनने की वज़े से सीने में पेट में और गले में जलन होने लगता हो तो ऐसी कंडिशन में अगर इसे दिया जाए तो उसमें भी यह बहुत अच्छा काम करता है साथ-साथ यह कई लोगों को थोड़ी कॉंस्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है तो य इन लोगों को पेट के गैस से ज़्यादा परेसानी रहती है हमेशा वह परेसान देते हैं पेट फुला फुला महसूस होता है कुछ भी खाने पीने का मन नहीं करता है तो ऐसी कंडिशन में इस सीरफ का लेना बहुत जरूरी है क्योंकि जब आप यह सीरफ लेना सुरू करो लेना होता है खाना खाने के आपको एक घंटे बाद लेना है ताकि दवा बहुत अच्छी तरीके से काम करें कई बार डॉक्टरे से खाली पेट भी बताते हैं तो आप खाली पेट भी ले सकते हैं लेकिन डॉक्टर कहें तो नहीं तो आप खाना खाने के घंटे बाद ले बहुत ही अच्छा result इसका आएगा और दोस्तों अगर आप बच्चे को देना चाहते हो तो बच्चे की उमर 5 साल से 13 साल के बीच होनी चीए उन बच्चों को आप 4 ml सुबह 4 ml साम को दे सकते हो अगर दिक्कत जादा है तो 4 ml सुबह 4 ml दुपैर में और 4 ml रात को इस तरीके से भी दिया जा सकता है तो दोस्तों इस तरीके से आप बच्चों में भी दे सकते हो अब मैं आपको बताता हूँ इस से होने वाले साइड इफेक्ट जब आप इस सीरप को लेना शुरू करते हो और आपको उल्टी समन या उल्टी होने लगे तो समझ लीजिए आपको इस नहीं हो रहा या फिर आपको नींद ना आए नींद आने में प्रॉब्लम लगे सो ना पावा अगर आप सही से तो ऐसी कंडिशन में भी आप समझ सकते हो कि आपको इस उट नहीं हो रहा है और जब यह दवा सूट नहों तो तुरंत आपको नजदी की डॉक्टर से मिलना चीए और कोई भी दवा यूज करने से पहले उसकी जानकारी आपके पास होनी चीए और साथ-साथ आपको डॉक्टर से भी एक बार सला लेनी चीए उसके बाद ही इस्तेमाल करना चीए आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो आज के लिए इतना ही कल फिर म में लोगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए गुडबाए